षड्यंत्र, भाग सात, MadanMohan Tarun के द्वारा लिखित एवं उन्हीं के द्वारा पठित। जंगल ज़िंदा है से। षड्यंत्र, भाग सात। मित्रों, इस महाभीषण और कठिनतम कार्य को संपन्न कर आपने यह सिद्ध कर दिया है कि आप अपने हितों की रक्षा के लिए क्या नहीं कर सकते। याद रहे, यह हत्या नहीं थी, यह राष्ट्र के हित में हमारी आत्मरक्षा की लड़ाई थी। शास्त्र कहते हैं, अपनी रक्षा के लिए कुछ भी त्याज्य है। अब हम आराम से राष्ट्र के हितों की रक्षा कर सकेंगे। परंतु कहाँ है उसका नष्ट शरीर? अब उसे कभी देखा नहीं जा सकता। हमने पहले ही से एक विशाल गड्ढा खोद रखा था, परंतु उसकी एक खंडित भुजा समस्त प्रयासों के बावजूद बाहर ही रह गई। हम उसे काट कर अपने साथ लेते आए हैं। ओह तो महर्षि ने स्वेच्छा से समाधि ली। महर्षि के आकस्मिक अवसान से जनता क्रुद्ध है, उसका मन संदेहों से भरा है। यह पूरे राष्ट्र के लिए महान संकट की घड़ी है। ज़रूर वृत्र के लोग अवसर का लाभ उठाकर उन्हें उत्तेजित करने का प्रयास कर रहे हैं। कहाँ है प्रशासन का प्रवक्ता जो अपने नागरिकों को सच्चाई बता सके? वे इस महान राष्ट्र के महान नागरिकों, हे इस महान राष्ट्र के महान नागरिकों, आप अभी क्रुद्ध भले हों, किंतु जब आपको सच्चाई मालूम होगी तो आप गर्व से भर उठेंगे और महर्षि के प्रति आपका सम्मान और भी बढ़ जाएगा। महाप्रभु दधीचि ने अपनी प्यारी जनता के लिए समाधि पूर्वक अपने प्राणों की आहुति दे दी है। बोलो बोलो क्या हुआ? कैसे आहुति दी महर्षि दधीचि ने हमारे लिए? नहीं नहीं, यह झूठ है। इन नरपिशाचों ने महर्षि की हत्या की है। संसार में इतना बलशाली कोई नहीं जो हड्डियों के विशाल पहाड़ जैसे दधीचि की तपस्या से उज्जवल काया को छू भी सके। सच है सच है। जब महर्षि दधीचि इंद्रपुरी के महान गलियारे से होते हुए एक विशाल पर्वत की भांति चले जा रहे थे, तब देवाधिदेव इंद्र के सबसे बहादुर एवं विश्वसनीय सैनिकों ने उन्हें रक्षा कवच की भांति चारों ओर से घेर रखा था। छद्म शत्रुओं ने उनकी रक्षा प्रशासन प्रशासन का सर्वोपरि कर्तव्य था। छद्म शत्रुओं से शत्रुओं से उनकी रक्षा प्रशासन का सर्वोपरि कर्तव्य था। अपने राष्ट्र के सर्वोपरि और सर्वप्रिय मनीषी की रक्षा में वह कोई नरमी नहीं बरत सकता था। सब कुछ योजना के अनुसार हो रहा था। महर्षि के पांवों के भाव से, भार से धरती जैसे डगमगा रही थी।
सचमुच बड़ा बल, बलवान था वह, सौ के बराबर अकेला। तभी सामने एक विशाल गहुअर आया। उसे देखकर महर्षि दधीचि रुक गए। उन्होंने हम लोगों की ओर देखकर कहा, हे रक्षकगण, अब सब कुछ मेरी समझ में आ गया है। वृत्र को सामान्य अस्त्र शस्त्र से मारना कठिन है, वह मरेगा तो मेरी वज्र जैसी अस्थियों से ही। ओह महान, कितना महान। फिर महर्षि ने क्या किया? फिर फिर महर्षि ने कहा, मैं यहीं समाधि ग्रहण करता हूँ। मैं इस गह्वर में ध्यान पूर्वक बैठकर अपने राष्ट्र की जनता के हित में प्राणार्पण करता हूँ। तुम लोग इसे मिट्टी से भर देना। कुछ दिनों पश्चात मेरी अस्थियाँ निकाल लेना, जिससे इंद्र एक वज्र बनवाएँगे और उसी से वृत्र का वध होगा। वाह प्रवक्ता वाह, कितनी रोचक है तुम्हारी शैली। लगता है महर्षि जीवंत हो उठे हैं। यही कथा इतिहास में अंकित की जाए, जो युगों युगों तक जन जन को प्रेरणा देती रहे। ओह महान, कितना महान। कहते जाओ प्रवक्ता, कहते जाओ, मन को कितनी शांति मिलती है। सचमुच अद्भुत है यह कथा। कहते कहते महर्षि उस गह्वर में प्रविष्ट हो गए। अब उन्होंने अपने प्राण छोड़े तो बड़े जोरों से ओंकार का नाद हुआ और उस गह्वर से एक महान ज्योति निकली। उस पर हम में से किसी की आँख नहीं टिक सकी। महर्षि धीरे धीरे उस महान ज्योति की ओर बढ़े और फिर उसी में विलीन हो गए। ज्योति में सदा के लिए विलीन हो गए। सब कुछ इतनी आकस्मिकता से संपन्न हुआ कि हम कुछ भी समझ नहीं सके। थोड़ी देर बाद जब हम महर्षि की आज्ञा के अनुसार उस गह्वर को मिट्टी से भरने लगे तो हम लोगों ने एक अद्भुत चमत्कार देखा। क्या क्या देखा क्या देखा? हमने देखा कि महर्षि की एक भुजा गह्वर के द्वार पर पड़ी है। उस भुजा को देखने से लगता था कि उसे महर्षि ने किसी अस्त्र के अभाव में किसी धारदार पाषाण खंड से काट डाला है। उस भुजा से रक्त चू रहा था। जन जन को अपने प्रिय महर्षि के अंतिम उपहार का दर्शन हो सके, इसलिए हम उसे सावधानी के साथ यहाँ तक उठा लाए हैं। कहाँ है कहाँ है हमारे महर्षि की वह पवित्र भुजा? ओह महान, अब विलंब मत करो, लाओ लाओ। वह अद्भुत और तपःपूत भुजा, हम सब उसके माध्यम से पूरे राष्ट्र का सम्मान व्यक्त कर सकेंगे। उस तपस्वी के प्रति यह भुजा राष्ट्र की सबसे मूल्यवान धरोहर है। ओह अद्भुत, विशाल, जैसे वज्र हो। दधीचि ने आत्म बलिदान नहीं किया है, इंद्र के अनुचरों ने उनकी हत्या की है। तो कौन है रे पाखंडी जो अपने मिथ्या आरोप से महर्षि के महान बलिदान को तुच्छ कार्य सिद्ध करना चाहता है?
मैं चाहे कोई भी रहूँ इंद्र, ज़रूर तू वृत्र का कोई परिजन है, ज़रूर इस देश की जनता के शत्रुओं में से कोई एक है तू। चाहे तू कोई भी हो, तू वध के योग्य है, जो इस राष्ट्र की सबसे दुख भरी घड़ी में ऐसी बहकी बहकी बातें कर रहा है। तू अवश्य ही वध के योग्य है। महर्षि की इच्छा पूर्ण करने का यही उपयुक्त समय है। हाँ हाँ, इस दुष्ट के वध का यही उपयुक्त समय है। कृपया समस्त जन सुने, इंद्र अपने स्वार्थों की पूर्ति के लिए आपसे छल कर रहे हैं। हे इंद्र, यदि वृत्र का वध हड्डियों से ही होना है तो वे तुम्हारी हड्डियाँ भी तो हो सकती हैं। सच है, सच है, वे हड्डियाँ इंद्र की भी तो हो सकती हैं। तो पूछो इंद्र से, क्या हड्डियाँ केवल दधीच के ही शरीर में थीं? भाग सात, षड्यंत्र, MadanMohan Tarun.